Suteck family, आज laptop की बात करते हैं, एगर आपका बैर 30,000 है 30,000 के प्राइस रेंग में Top 3 Best Powerful Laptop पर Recommend करने वालों लेकिन सबसे पहले एक Basic Kriteria की बात करते हैं की 34,000 के privacy में हमें laptop में क्या चाहिए तो स्क्राइस रेंग 행 प्राइज रेंग में laptop में होनी चाहिए प्लस रैम अपगेड करने का option मिलना चाहिए SSD हमें laptop में चाहिए वो भी 512 GB SSD भी अपगेड करने का option मिलना चाहिए and normal SSD नहीं चाहिए M.2 NVMe SSD तो minimum होनी ही चाहिए हर एक laptop में powerful CPU चाहिए तने price range में look design अच्छा होना चाहिए उसके साथ साथ भई जो comment वगर आते हैं जो review वगर आते हैं वो सभी positive जादा तर देखने को मिलने चाहिए तो यह थे एक basic criteria जो की 30,000 के price range में हमें laptop चाहिए and मैं बता दूँ अगर आप college university में पढ़ते हो ये laptop आपके लिए बहुत अच्छे होंगे and भई अगर आपको office work के लिए जाए business के लिए चाहिए content creator जाए email writing करते हो Amazon office पे काम करते हो आप सभी केड़ागरी के बंदे इन laptop पर जा सकते हो जो मैं अभी आपको laptop पर recommend करने वाल हो तो बात करते हैं laptop की तो number 3 से अपनी video start करते हैं तो number 3 की बात करते हैं कर जा रहे हो बात करते है specification की 15.6 के साथ full HD display है 250 nits की brightness है 45% NTSC की साथ display quality ठीक होने वाली है AMD Ryzen 3 3250 U series का CPU मिल लगा 4 core and 4 thread के साथ 8GB RAM है 512GB SSD AMD Radeon GPU operating system Windows 11 Pro all necessary port मिल जाएंगे 720p web camera, Wi-Fi 6GB, support Bluetooth version 5.0, Android 324 office का battery backup देखने को मिल जाता है यह laptop मैं फिर से recommend कर रहा हूँ सिर्फ वो बंदे लेना जिनको HP या Dell का ही laptop चाहिए वैसे मैं यह laptop पर recommend नहीं करता comment आ रहे हैं कि भी मेरे को HP का laptop चाहिए 30,000 के price range में अगर आप ऐसे बंदे हो तो तब इस laptop क्यों जाना लेकिन जो आगे laptop बताने वालो इससे specification बहुत अच्छे होने वाले है बात करते हैं नमबर टू की नमबर टू पर मैं रखे लिनोगो V15 को अगर इस laptop की बात करो 31,000 के price range में अप प्राक्स मिलेगा लेकिन 30,000 से budget प्रम भी हो जाता है Amazon पे price fix नहीं होता specification से start करते हैं 15.66 के साथ full HD display 250 nits की brightness है Ryzen 3 5300U series का CPU मिलेगा चार कूर के साथ 8GB RAM है 16GB RAM अपगेट कर सकते हो 512GB की साथ है SSD मिलेगी AMD GPU देखने को मिल जाते है Opened System Windows 11 All Necessory Port देखने को मिल जाते है 5-6 गंटे का battery backup Rapid Charger मिल जाता है मतलब 100% चार्ज होज़ेगा ये laptop 30 minute में तो ये laptop students को मैं recommend करना चाता हूँ Office work के लिए recommend करना चाता हूँ Business के related अगर आपको चाहिए Photoshop वगर अगर आपने use करना है तो आप इस laptop में use कर सकोगे तो मेरी और से recommend आपको ये अभी अगर आप 30,000 बजट लेकर जा रहे हो रिनोवो के laptop के और जाना चाते हो जा सकते हो लेकिन वीडियो के end में conclusion बताऊँगा कि इन में से best laptop कौन सा है आपको कौन सा laptop buy करना चाहिए वो end में बताऊँगा अभी नहीं बताने वाला अभी आगी बात करते हैं number one की number one की बात करूँ number one पर मैंने रखा है Acer Aspire Lite को तो यार अगर इस laptop की बात करूँ नया laptop लाँच हुआ है अगर इसके budget range की बात करूँ तो 27,000 के price range में देखने को मिल जाता है specification सबसे ज़्यादा तगड़े इसके 15 पर 16 के साथ Full HD डिस्पले है 8GB RAM है 32GB RAM अपगेड कर सकते हो यहां पर plus point है 512GB SSD plus SSD को भी आप 1GB अपगेड कर सकते हो i3 11th generation के साथ CPU मिलेगा Intel Ultra HD GPU देखने को मिल जाता है Open system Windows 11 Wi-Fi 6 के support Windows version 5.0 720p web camera मिलेगा All necessary port 5-6 गंटे का battery backup देखने को मिल जाता है company कहती है कि 11 गंटे का battery backup मिलेगा dependent करता है कि आप कौन सा काम कर रही हो ठीक है इस laptop पे आप video editing 1080p पर video editing करनी है Photoshop यूज़ करना है color reading थोड़ीज़ी करना चाहती हो आप as a creator as a developer भी laptop को use कर सकती हो conclusion वीडियो का यह है अगर आपका वेड़ 30,000 है तो मेरी और से recommend आपको यह है कि अगर आपको हार्ड कोर मिशीन मिल जाती है अगर आपको HP laptop चाहिए तो 255 HP की laptop के और जा सकती हो लेकिन में आपको recommend नहीं करता तो यह थी मेरी वीडियो I hope कि आपको मेरी वीडियो ची लगी अगर आपको मेरी वीडियो ची लगी वीडियो को लाइक चाहिए तो सब्सक्राब कर दना भी मिलते नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ तेंक्यू